Hello everyone, I am Himanshi. Welcome to Civil Panda audio article. आज हम डिस्कस करेंगे 8 नवंबर के सारे इंपॉर्टेंट Current Affairs के बारे में, साथ ही इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी डिस्कस करेंगे, इसलिए ऑडियो आर्टिकल को लास्ट तक सुनिएगा। चलिए शुरू करते हैं। हाल ही में 8 नवंबर को डीमोनेटाइजेशन के कितने ईयर कंप्लीट हो गए हैं? तो इसका आंसर है 5 ईयर्स। 8 नवंबर को डीमोनेटाइजेशन के 5 इयर्स कंप्लीट हो गए हैं दोस्तों। 8 नवंबर 2016 को डीमोनेटाइजेशन हुआ था, जिसमें 500 रुपीस और 100 रुपीस की सीरीज़ की लीगल करेंसी को बैन कर दिया गया था। इंडिया में डिमोनेटाइजेशन 3 बार हो चुके हैं, 1946, 1978 और 2016 में। डिमोनेटाइजे-, डिमोनेटाइजेशन का मेजर एम है ब्लैक मनी को रोकना। नेक्स्ट, हाल ही में मंदाकिनी रिवर चर्चे में रही है, ये कहाँ से ओरिजिन होती है? तो इसका आंसर है चित्रकूट सतना। मंदाकिनी रिवर चित्रकूट सतना से ओरिजिन होती है। मंदाकिनी रिवर अतिक्रमण यानी कि एंक्रोचमेंट और पॉल्यूशन के कारण चर्चे में रही है दोस्तों। मंदाकिनी रिवर के किनारे स्वीडन रिसर्चर ने 1.6 बिलियन साल पुराना फॉसिल भी खोजा है, इसे भी आपको याद रखना है। बात करें चित्रकूट की तो चित्रकूट सतना डिस्ट्रिक्ट में आता है। एमपी गवर्नमेंट ने होली सिटी घोषित की है चित्रकूट को। यहाँ भगवान राम और भारत का मिलन हुआ था। सती अनसुईया और अतिश्री का आश्रम चित्रकूट में है। ब्रह्मा विष्णु महेश ने बाल अवतार चित्रकूट में लिया था। यहाँ हनुमान धारा, कमादगिरी माउंटेन, सीता रसोई और गुप्त गोदावरी है। चित्रकूट में गधा मेला लगता है। जगत गुरु नम्रताचार्य दिव्यांग यूनिवर्सिटी चित्रकूट में है। महात्मा गांधी ग्रामोदय विश्वविद्यालय चित्रकूट में है। तुलसी रिसर्च सेंटर भी यही है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं चित्रकूट के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में मध्य प्रदेश में किस लीडर की 100 सेंचुरी सेलिब्रेट की गई है? तो इसका आंसर है राजर्षि परमानंद भाई पटेल। राजर्षि परमानंद भाई पटेल की मध्य प्रदेश में 100 सेंचुरी सेलिब्रेट की गई है दोस्तों। आइए इनके बारे में डिटेल में चर्चा करते हैं। इनका गु-, जन्म गुजरात में 7 नवंबर 1920 में हुआ था और कर्मभूमि जबलपुर मध्य प्रदेश रही है। परमानंद भाई पटेल को राजर्षि की उपाधि पूज्य जगत गुरु श्री शंकराचार्य जी महाराज ने दी थी, पर इनकी आध्यात्मिक गुरु श्री कृष्णमूर्ति थे, जिन्हें एनी बेसेंट ने मॉडर्न बुद्धा कहा था।
इनकी रुचि क्रिकेट में भी थी। इन्होंने सेंट्रल जोन खेला है और मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के हेड भी रह चुके हैं। तो राजर्षि परमानंद भाई पटेल का नाम आपको याद रखना है, ये मध्य प्रदेश के किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकते हैं। नेक्स्ट, हाल ही में प्राइम मिनिस्टर ने आदि शंकराचार्य की 12 फुट की स्टैचू कहाँ इनॉग्रेट की है? तो इसका आंसर है केदारनाथ, उत्तराखंड। केदारनाथ उत्तराखंड में प्राइम मिनिस्टर ने आदि शंकराचार्य की 12 फुट की स्टैचू इनॉग्रेट की है दोस्तों। केदारनाथ में ही शंकराचार्य ने समाधि ली थी। आइए आदि शंकराचार्य के बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं। आदि शंकराचार्य का जन्म 11 मई 788 एडी कलाडी कोच्चि केरला में हुआ था। आदि शंकराचार्य लॉर्ड शिवा के डिवोटी थे और अद्वैतवाद फिलॉसफी इन्होंने ही दी थी। इन्होंने सनातन धर्म को बढ़ावा देने में अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। आदि शंकराचार्य ने चार मठ की स्थापना की थी, श्रृंगेरी, पुरी, द्वारका और बद्रीनाथ में। नेक्स्ट, हाल ही में 7 नवंबर को किसकी 133 एनिवर्सरी मनाई गई है? तो इसका आंसर है सीवी रमन। सीवी रमन ने 7 नवंबर को किस 133 एनिवर्सरी मनाई गई है दोस्तों। 1930 में फिजिक्स के लिए नोबेल अवार्ड मिला था सीवी रमन को। इन्होंने रमन इफेक्ट को डिस्कवर किया था और 1954 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था सीवी रमन को। नेक्स्ट, हाल ही में गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव का थर्ड एडिशन कब से कब तक आयोजित हो रहा है? तो इसका आंसर है 7 नवंबर से 9 नवंबर तक। 7 नवंबर से 9 नवंबर तक गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव का थर्ड एडिशन आयोजित हो रहा है दोस्तों। बात करें गोवा की तो इसकी कैपिटल है पानाजी, जो कि मांडवी नदी के किनारे बसी है। चीफ मिनिस्टर हैं प्रमोद सावंत, गवर्नर हैं पी एस श्रीधर पिल्लई। लोकसभा सीट है यहाँ की 2 और राज्यसभा सीट है यहाँ की 1। इंडिया का सबसे छोटा स्टेट एरिया वाइज गोवा है। जीडीपी पर कैपिटा के मामले से पहला स्टेट है गोवा। गोवा से रिलेटेड 3 डेट आपको याद रखनी है। गोवा रिवॉल्यूशन डे 18 जून को मनाया जाता है। इस दिन 1946 में राम मनोहर लोहिया के नेतृत्व में पोर्टुगीज के विरुद्ध में आवाज़ उठाई गई थी। 19 दिसंबर को गोवा लिबरेशन डे मनाया जाता है और गोवा एस्टैब्लिशमेंट डे 30 मई को मनाया जाता है। पानी बचाओ योजना गोवा गवर्नमेंट ने लॉन्च की है। देश का पहला रैबिस मुक्त राज्य गोवा बना है। गोवा एकमात्र ऐसा स्टेट है जहां पे यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू किया गया है। भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और मोल्लम नेशनल पार्क गोवा में है। गोवा के कुछ जीआई टैग है उनको देख लेते हैं, जैसे कि मोयारा केला और हरमल मिर्च को जीआई टैग मिला है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं गोवा के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में कौन मेल फ्रेंचाइज क्रिकेट टीम की फर्स्ट वो वुमेन कोच बनी है? तो आंसर है Sarah Taylor. Sarah Taylor male franchise cricket team की फर्स्ट वुमेन कोच बनी है दोस्तों, ये इंग्लैंड की हैं। इंग्लैंड से कुछ प्लेयर्स के नाम हैं जो हाल ही में चर्चा में रहे हैं, वो देख लेते हैं। जैसे कि फुटबॉल रोजर हंट इंग्लैंड के हैं, इनकी हाल ही में डेथ हो गई है। Cricketer Moeen Ali test match से रिटायरमेंट ले लिए हैं, ये इंग्लैंड के हैं। Cricketer Fran Wilson international cricket से रिटायरमेंट ले लिए हैं, ये भी इंग्लैंड के हैं। नेक्स्ट, हाल ही में 642 अरब डॉलर के साथ इंडिया फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में कौन सा पोजीशन में है? तो इसका आंसर है फोर्थ। इंडिया की फोर्थ पोजीशन है 640 अरब डॉलर के साथ फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में, जबकि चाइना की रैंक फर्स्ट है। नेक्स्ट, हाल ही में जारी quiz Q S Asia university ranking 2021 में कौन टॉप पर रहा है? तो इसका आंसर है Singapore university. Singapore university Q S Asia university ranking 2021 में टॉप पर रही है, जबकि आईआईटी बॉम्बे की रैंकिंग 42 रही है और आईआईटी दिल्ली की रैंकिंग 45 रही है। नेक्स्ट, हाल ही में इंडिया ने किस कंट्री के साथ हेल्थ एंड मेडिसिन के लिए एग्रीमेंट साइन किया है? तो इसका आंसर है सेनेगल। इंडिया ने सेनेगल कंट्री के साथ हेल्थ और मेडिसिन के लिए एग्रीमेंट साइन किया गया है। इंडिया और सेनेगल कंट्री के रिलेशन के 60 इयर्स को सेलिब्रेट किया जा रहा है, इसे भी आपको याद रखना है। बात करें सेनेगल की तो ये एक वेस्टर्न अफ्रीकन कंट्री है, इसकी कैपिटल है डकार, करेंसी है फ्रैंक, प्रेसिडेंट है मैकी साल। नेक्स्ट, हाल ही में जारी अप्रूवल रेटिंग में कौन टॉप पर रहा है? तो इसका आंसर है नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी अप्रूवल रेटिंग में टॉप पर रहे हैं दोस्तों, यानी नरेंद्र मोदी सबसे फेमस लीडर हैं। नेक्स्ट, हाल ही में किस स्टेट में कुमाऊं चुया ऑयल को जीआई टैग मिला है? तो इसका आंसर है उत्तराखंड। उत्तराखंड स्टेट में कुमाऊं चुया ऑयल को जीआई टैग मिला है दोस्तों। बात करें उत्तराखंड की तो इसकी कैपिटल है देहरादून, समर कैपिटल है गैरसैंण। 9 नवंबर 2000 में उत्तराखंड का गठन हुआ था। चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी और गवर्नर हैं गुरमीत सिंह। लोकसभा सीट है यहाँ की 5 और राज्यसभा सीट है यहाँ की 3। Tehri dam, Maneri dam, Vishnugad Pipalkoti project Uttarakhand में है। रूपकुंड लेक जो कि मिस्ट्री लेक के नाम से है, ये उत्तराखंड में है। नैनीताल को डिस्ट्रिक्ट लेक कहा जाता है, इसे भी आपको याद रखना है। चिरबासा में ब्लैक कार्बन रिसर्च प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। वैली ऑफ फ्लावर उत्तराखंड में है। धौली गंगा रिवर में अभी फ्लड देखने को मिला है, ये भी उत्तराखंड में है। फूलदोही त्योहार उत्तराखंड में मनाया जाता है। करंट की बात करें तो इंडिया की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नेस का इनॉग्रेशन उत्तराखंड में हुआ।
इंडिया का पहला वन चिकित्सा केंद्र रानीखेत उत्तराखंड में खोला गया। इंडिया का पहला लाइकेन पार्क, पहला पॉलिनेटर पार्क, पहला मॉस गार्डन और छोटे जानवर के लिए पहला इको ब्रिज और first highest herbal park Uttarakhand में खोला गया है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं उत्तराखंड के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में वेस्ट इंडीज़ के किस ऑलराउंडर क्रिकेटर ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट की अनाउंसमेंट की है? तो इसका आंसर है ड्वाइन ब्रावो। ड्वाइन ब्रावो ने वेस्ट इंडीज़ के ऑलराउंडर प्लेयर हैं, इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट के से रिटायरमेंट की अनाउंसमेंट की है, तो इनका नाम आपको याद रखना है। तो ये था आज का डिस्कशन, आई होप आप लोग को पसंद आया होगा। आज का क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश ने किस लीडर की हंड्रेड सेंचुरी सेलिब्रेट की गई है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ऑडियो आर्टिकल पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट एंड शेयर करें। जय हिंद।